Hello students, welcome to Unlock GS Academy. चलिए स्टार्ट करते हैं दिसंबर मंथ का फर्स्ट सेशन, जिसमें हम Newspaper की एग्जाम ओरिएंटेड इंपॉर्टेंट न्यूज़ को मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के थ्रू कवर करते हैं। तो चलिए देख लेते हैं आज हम कौन से टॉपिक कवर करने वाले हैं। प्रीवियस नवंबर मंथ के क्वेश्चंस भी हम इसी तरीके से डिस्कस कर चुके हैं, जिसकी प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आज हम चर्चा करेंगे petroleum and explosive safety organisation यानी कि पेसो के बारे में। देन हम चर्चा करेंगे रैंसमवेयर अटैक के बारे में, चर्चा करेंगे गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस के बारे में, जानेंगे carbon capture utilisation and storage क्या होता है। इसके अलावा एक report global water resources 2021 report के बारे में चर्चा करेंगे और जानेंगे जॉम्बी वायरस के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का इंपॉर्टेंट सेशन। ये क्वेश्चन आपका petroleum and explosive safety organisation से संबंधित है, जिसके रिगार्डिंग आपको तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट में आपसे कहा गया है कि ये एक एपेक्स डिपार्टमेंट है जो कि कंट्रोल और एडमिनिस्टर करता है हैजार्डस सब्सटेंसेस को इन इंडिया। सेकंड स्टेटमेंट में आपसे कहा गया है कि ये फंक्शन करता है under the ministry of chemical and fertiliser के अंतर्गत। थर्ड स्टेटमेंट में आपसे कहा गया है कि इसका जो हेडक्वार्टर है वह न्यू दिल्ली में स्थित है। तो इसका अब मैं आपको करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है, तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर। इसमें जो फर्स्ट स्टेटमेंट में बात की गई है कि जो पेसो है एक एपेक्स डिपार्टमेंट है जो कि कंट्रोल और एडमिनिस्ट्रेट करता है हैजार्डस सब्सटेंसेस को इन इंडिया, तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है। सेकंड स्टेटमेंट में जो बात की गई है कि ये फंक्शन करता है under the ministry of chemical and fertiliser, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट है क्योंकि ये अंडर द वर्क करता है ministry of commerce and industries के। थर्ड स्टेटमेंट में जो बात की गई है कि इसका जो हेडक्वार्टर है वह न्यू दिल्ली में है, तो इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में नहीं बल्कि नागपुर में स्थित है, तो इसलिए इसका जो सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगा, इसलिए इसका जो आंसर है सी वन ओनली। चलिए जान लेते हैं अभी चर्चा में क्यों है। अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जो इसरो को एग्जेम्प्ट कर दिया गया है, जो कि उसके लिए जो सॉलिड प्रोपेलेंट के लिए जो स्पेस रॉकेट में यूज करता है उसके लिए एनओडी लेने के लिए, उसके यूज और स्टोरेज करने के लिए जो उनको एनओडी लेनी पड़ती थी पेसो से, तो उसके लिए उनको एग्जेम्प्ट कर दिया गया है। अब उनको लाइसेंस लेने की इससे ज़रूरत नहीं है। अगर हम बात करें पेसो की, तो ये फॉर्मली इसको नोन किया जाता था डिपार्टमेंट ऑफ एक्सप्लोसिव के द्वारा। इसका जो हेडक्वार्टर है वह नागपुर महाराष्ट्र में स्थित है और ये एक नोडल एजेंसी है जो कि रेगुलेट करती है जो कि हैजार्डस सब्सटेंसेस होते हैं उनकी सेफ्टी से संबंधित, जैसे कि कोई एक्सप्लोसिव हो गए, कंप्रेस्ड गैस और जो पेट्रोलियम जो होते हैं उसको हैंडल, उसको रेगुलेट करने का काम पेसो के द्वारा किया जाता है। ये वर्क करती है एक्सप्लोसिव एक्ट 1884, पेट्रोलियम एक्ट 1934 और उससे संबंधित जो रूल्स होते हैं उसके अंतर्गत ये वर्क करती है। और ये एक आर्म है department of promotion industry and internal trade के अंतर्गत, जो कि आती है ministry of commerce and industries के अंतर्गत।
तो ये हमने बात की पेसो के बारे में। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कुछ टर्म्स दी गई हैं, आपको ये बताना है कि ये मेंशन की जाती है न्यूज़ में, ये किससे संबंधित है। डीजेवीयू, आपकी फोवोस, हाइव, ये टर्म्स किससे संबंधित है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, exoplanet, crypto currency, ransomware, mini satellite. तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर। ये जो टर्म्स हैं डीजेबीयू, फोवोस और हाइव, ये आपकी जो टर्म है वे रिलेटेड हैं रैंसमवेयर से। चलिए जान लेते हैं अभी रेशम रैंसमवेयर अभी चर्चा में क्यों रहा। अभी जो एम्स का जो सर्वर है उस पर रैंसमवेयर अटैक हुआ सात दिनों के लिए, और इसने जो इसने अटैक किया और ये जो अटैक ने डैमेज कर दिए जो हॉस्पिटल के ऑनलाइन ऑपरेशंस होते हैं उसको। इसके अलावा इसका मतलब डर ये है कि इससे लगभग तीन से चार करोड़ पेशेंट का जो इंफॉर्मेशन होती है, जो क्रिटिकल इंफॉर्मेशन होती है, वह कॉम्प्रोमाइज कर ली गई है। इसके अलावा इससे संबंधित जो आईटी एक्ट है, आईटी एक्ट के अंतर्गत इसकी जो एफआईआर दर्ज कराई गई है। इसके अलावा जो हैकर्स हैं वे सस्पेक्टेड हैं कि ये चाइना से अटैक हुआ है या नॉर्थ कोरिया से। ये अगर हम बात करें रैंसमवेयर एक तरीके का मेलवेयर या एक तरीके का मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है जो कि आपका जो कंप्यूटर होता है उसकी डेटा को इनक्रिप्ट कर देता है, और आपको अगर इसको डिक्रिप्ट कराना है तो उनको एक रैंसम देना होता है, एक फिरौती देनी होती है। एक तरीके से ये आपके कंप्यूटर का जो डेटा होता है उसको किडनैप कर लेता है और उसके एवज में आपको कुछ रैंसम उनको देना पड़ता है, और जब आप उसको रैंसम दे देते हैं तो वह आपके डेटा को डिक्रिप्ट कर देता है। तो इसको आप एक तरीके से ऑनलाइन किडनैपिंग भी बोल सकते हैं। अगर हम बात करें रैंसमवेयर के जो ट्रेंड्स है इन इंडिया के अंतर्गत, तो जो हमारी नोडल एजेंसी है कंप्यूटर, जो साइबर सिक्योरिटी से संबंधित जो नोडल एजेंसी है कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पांस टीम, तो इसके अंतर्गत ये विटनेस किया गया है कि जो हमारे फाइनेंशियल ईयर 2022 में लगभग 51% राइज हो गए हैं रैंसमवेयर इंसिडेंट्स। इसके अलावा ये जो रैंसमवेयर हैं वह किसके द्वारा हो रहे हैं, डीजीवीयू, फोबोस और हाइप के द्वारा, जो लार्जली इन्हीं के द्वारा हो रहे हैं। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सेक्टर हैं जो कि इससे प्रभावित हैं, जैसे कि आईटी इंडस्ट्री और इसके बाद आपकी मैन्युफैक्चरिंग और फाइनेंस इंडस्ट्री इसके अंतर्गत आती है। इसके अलावा जो भारत में इससे निपटने के लिए कुछ साइबर सिक्योरिटी से संबंधित कुछ इनिशिएटिव लिए गए हैं, उनके बारे में अगर हम बात करें तो जो हमारी national critical information infrastructure protection centre है, जिसको इस्टेब्लिश किया गया था यह आपके 2014 के अंतर्गत, और ये बनाई गई थी आपकी आईटी एक्ट 2000 के अंतर्गत।
अगर हम बात करें जो हमारे जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं उसके को सिक्योर करने के लिए, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए ये मेजर्स लेती हैं। जैसे अगर हम क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर लें तो हमारा जो ट्रांसपोर्ट सेक्टर है, जैसे कि मेट्रो का पूरा चेन है, इसके अलावा जो पावर स्टेशंस हैं ये हमारे क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर्स हैं, तो इनको प्रोटेक्ट करने के लिए ये प्रयास करती है। इसके अलावा ये जो national national critical information infrastructure protection centre है, ये एनटीआरओ के अंतर्गत काम करता है, नेशनल टेक्निकल रिसर्च organisation के अंतर्गत, जो कि डायरेक्ट पीएमओ के अंतर्गत आती है। और अगर हम बात करें इसको जो एनटीआरओ को जो हेड करता है वो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइसर के द्वारा हेड की जाती है, जो कि अभी हमारे अजित डोभाल सर हैं। इसके अलावा एक कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम है जो कि रिस्पॉन्ड करती है किसी भी तरीके का अगर कंप्यूटर सिक्योरिटी से संबंधित कोई इंसिडेंट्स होते हैं इंडिया के अंतर्गत, तो उसके लिए जो नोडल एजेंसी है वह कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम यानी कि सर्ट इन है। साथ ही एक नेशनल साइबर सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर जो कि एक कोऑर्डिनेट करता है डिफरेंट एजेंसीज के बीच में। इसके अलावा एक नेशनल साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी 2013 भी तैयार की गई है भारत सरकार के द्वारा। अगर हम बात करें नेशनल जो साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी है 2013, इसका उद्देश्य है कि एक तरीके से सिक्योर और रेजिलिएंट साइबर स्पेस तैयार करना फॉर सिटीजन्स, फॉर बिजनेसेस और फॉर गवर्नमेंट के लिए। इसके अलावा साइबर स्वच्छता केंद्र है, ये जो एक तरीके से हमारे कंप्यूटर में बॉट्स जो आ जाते हैं उसकी क्लीनिंग और जो मालवेयर एनालिसिस सेंटर के रूप में वर्क करता है, जो कि आपका साइबर सिक्योरिटी के वायलेशन से लड़ने के लिए और उसको इंक्रीज करने से रोकने के लिए ये प्रयास करता है। इसको लॉन्च किया गया था साइबर स्वच्छता केंद्र को 2017 में, किसके द्वारा? कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम के द्वारा। और एज अ डेस्कटॉप और जो मोबाइल सिक्योरिटी से संबंधित जो सॉल्यूशंस हैं साइबर सिक्योरिटी से संबंधित, वह इसके द्वारा प्रोवाइड कराए जाते हैं। इसके अलावा एक साइबर सुरक्षित भारत योजना है, ये एक, एक तरीके से अवेयरनेस जनरेशन प्रोग्राम है जो कि कंडक्ट कराता है वर्कशॉप्स और जो कि बेस्ट प्रैक्टिसेस हो सकती हैं साइबर सिक्योरिटी की हेल्थ से संबंधित, तो उसके लिए ये प्रोवाइड कराता है। इसको लॉन्च किया गया था ministry of electronics and information technology के द्वारा, जो कि in association with a national e governance division के द्वारा, जो कि इंडस्ट्रियल प्लेयर है 2018 में। ये माइटी और जो आपका नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन और जो इंडस्ट्रियल जो प्लेयर्स थे उनके साथ में मिलकर इसको 2018 में लॉन्च किया गया। इसके अलावा एक आई फोर सी है, यानी कि Indian cyber crime coordination centre, जो कि क्रिएट किया गया है फॉर कॉम्बैट जो साइबर क्राइम से संबंधित है उससे निपटने के लिए। साथ ही साथ ये एक तरीके का कॉम्प्रिहेंसिव एंड कोऑर्डिनेटेड मैनर में एक दूसरे को एजेंसीज को जोड़ने का ये प्रयास करता है। लेकिन इसमें ये बात ध्यान रखिएगा, इसको इस्टेब्लिश किया गया है 2018 में और ये फंक्शन करता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के। इसके अलावा जो हमारी सर्ट इन है वह भी आपकी ministry of electronics and information technology के अंतर्गत, जिसको हम माइटी के नाम से जानते हैं, उसके अंतर्गत ये सर्ट इन काम करता है।
और अगर हम इसकी बात करें तो इसको इस्टेब्लिश किया गया था 2004 में, जो हमारा आईटी एक्ट है उसके अंतर्गत। साथ ही अगर हम बात करें जो रैंसमवेयर के कुछ टाइप्स के बारे में, तो एक होता है लॉकर रैंसमवेयर, जो कि आपके जो बेसिक कंप्यूटर के जो फंक्शंस होते हैं उसको ब्लॉक कर देता है। इसके अलावा एक क्रिप्टो रैंसमवेयर होता है जिसमें आपकी जो फाइल होती है उसको इनक्रिप्ट कर दिया जाता है और आपसे डिमांड किया जाता है रैंसम। इसके अलावा जो आपको एक तरीके से डिक्रिप्टेड जो की होगी वह आपको रैंसम देने के बाद दी जाएगी। इसके अलावा आपको डबल एक्सटॉर्शन रैंसमवेयर भी होता है, जिसके अंतर्गत आपकी जो फाइल को इनक्रिप्ट कर दिया जाता है और जो आपका डेटा है वो एक्सपोर्ट कर दिया जाता है और उसके बिहाफ पे आपको ब्लैकमेल किया जाता है उसको रैंसम देने के लिए। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया रैंसमवेयर से संबंधित। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस से संबंधित है, जिसके रिगार्डिंग आपको तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट में आपसे कहा गया है कि जो गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस है एक तरीके का one stop national public procurement portal है, जो कि फंक्शंस करता है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत। सेकेंड स्टेटमेंट में आपसे कहा गया है कि ये फैसिलिटेट करता है ऑनलाइन प्रोक्योरमेंट, ऑनलाइन खरीदारी फॉर कॉमन यूज केवल गुड्स के लिए, जो कि आपके वेरियस गवर्नमेंट्स के लिए आपको रिक्वायर होते हैं, या आपके डिपार्टमेंट्स के लिए, ऑर्गेनाइजेशन, पीएसयू या कोऑपरेटिव्स के लिए। इसके अलावा थर्ड स्टेटमेंट में आपसे कहा गया है कि इसको मैनेज किया जाता है government e market place special purpose vehicle, जो कि 100% गवर्नमेंट ओन्ड कंपनी है। तो इसमें आपको करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है। तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर। इसमें जो फर्स्ट स्टेटमेंट में बात की गई है कि जो गव-, जो आपका गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस है एक वन स्टॉप सॉल्यूशन है, जो कि नेशनल प्रोक्योरमेंट के लिए यूज किया जाता है, पोर्टल है जो कि फंक्शन करता है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत नहीं बल्कि ministry of commerce and industries के अंतर्गत ये वर्क करता है। तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाता है। सेकंड स्टेटमेंट में बात की गई है कि फैसिलिटेट कराता है ये ऑनलाइन प्रोक्योरमेंट जो common use only for goods, तो ये गुड्स के साथ साथ आपकी सर्विसेज के लिए भी ये प्रोक्योरमेंट प्रोवाइड कराता है for departments, organisation, PSUs, cooperatives के लिए। इसके अलावा ये इसको जो मैनेज किया जा रहा है आपकी जो आपकी government e market place special purpose vehicle जो कि 100% गवर्नमेंट ओन्ड कंपनी है, तो उसके द्वारा इसको मैनेज किया जा रहा है। तो इसके अंतर्गत ये करेक्ट स्टेटमेंट है। इसमें first statement wrong, second statement wrong, इसलिए इसका जो आंसर हो जाएगा बी थ्री ओनली। चलिए जान लेते हैं अभी चर्चा में क्यों रहा। गवर्नमेंट जो ई मार्केट प्लेस जो प्लेटफॉर्म है उसने लगभग एक लाख करोड़ रुपीस के जो प्लेटफॉर्म ने क्रॉस कर दिया है मर्चेंडाइज वैल्यू को फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के लिए। तो इससे जो गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट होता है वह लगभग एक लाख करोड़ को उसने पार कर दिया है। इसके अलावा ये एक जो गवर-, जो गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस है एक one stop national public procurement portal है जो कि फंक्शन करता है ministry of commerce and industries के अंतर्गत। इसको लॉन्च किया गया था 2016 में। साथ ही साथ ये क्रिएट करता है ओपन एंड जो ट्रांसपेरेंट जो प्रोक्योरमेंट है, जो गवर्नमेंट के द्वारा किए जाते हैं, वह उनको एक तरीके से पारदर्शी तरीके से खरीदारी के लिए एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराता है। इसके अलावा जो इसमें जो गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस ने अगर क्यूमुलेटिव रूप में देखा जाए तो इसने लगभग ग्रॉस की बात करें, ग्रॉस मर्चेंडाइज वैल्यू की, तो तीन लाख करोड़ इसने सरपास कर दिया है। इसके अलावा अगर हम बात करें इसके फीचर्स की तो ये फैसिलिटेट कराता है online procurement for common use for goods and service के लिए, जो भी आपकी वेरियस गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स को चाहिए या ऑर्गेनाइजेशन, पीएसयूज या कॉपरेटिव्स के लिए रिक्वायर है। इसके अलावा ये एक paperless, cashless and contactless platform है जो कि आपको end to end solution provide कराता है। ये अगर जनरल फाइनेंशियल रूल 2017 की बात करें तो इसके अंतर्गत मैंडेटरी कर दिया गया कि सारी मिनिस्ट्री और जो डिपार्टमेंट है वह प्रोक्योर करेंगे, जो खरीदारी करेंगे गुड्स एंड सर्विसेज की, वह गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस से ही करेंगे। और इसको जो मैनेज किया जा रहा है गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस को, वह स्पेशल पर्पस व्हीकल के द्वारा किया जा रहा है जो कि 100% गवर्नमेंट ओन्ड कंपनी होती है, कंपनी है सेक्शन 8 कंपनी के रूप में। इसको एक एक अलग से कंपनी बना दिया जाता है स्पेशल पर्पस व्हीकल्स के रूप में, तो उसको ओन कर रहा है पूरी तरीके से 100% गवर्नमेंट कंपनी के द्वारा। अगर हम बात करें इसके सिग्निफिकेंस की गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस के, तो इससे आपकी ट्रांसपेरेंसी बढ़ी है, इफिशियंसी बढ़ी है, साथ ही साथ पब्लिक खरीदारी की जो है वह स्पीड में भी इससे इंक्रीमेंट हुआ है। इसके अलावा जो हमारे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं इससे ऑनलाइन खरीदारी कर सकते हैं गुड्स एंड सर्विसेज की। इसके अलावा ये up to date user friendly dashboards है जिसमें आप खरीद कर सकते हैं, उसकी मॉनिटरिंग कर सकते हैं कि वह कब सप्लाईज होगा और कब उसका पेमेंट किया जाएगा। इस तरीके से आप गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस में इन फैसिलिटीज़ को यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा ये प्रोवाइड कराता है टूल्स जो ई बिडिंग, साथ ही साथ रिवर्स ई ऑक्शंस के लिए भी, जो कि गवर्नमेंट का कोई अगर कोई मटेरियल है उसको ऑक्शन करना है तो वह भी इसके अंतर्गत प्रोवाइड कराया जाता है, जिसके कारण से जो यूजर्स होते हैं वह भी इसकी बेस्ट वैल्यू कंपनी के जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से उनको मिल जाती है। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस से संबंधित। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका carbon capture utilisation and storage से संबंधित है, जिसके रिगार्डिंग आपको दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट में आपसे कहा गया है कि जो सी सी यू एस है ये इनकम्पास करता है टेक्नोलॉजी जिससे कि रिमूव करता है सी ओ टू को एटमॉस्फेयर से और साथ ही साथ रिसाइकल करता है सी ओ टू को।
सेकंड स्टेटमेंट में आपसे कहा गया है कि जो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट है उसने लॉन्च किया है सी सी यू एस फ्रेमवर्क और इसके मैकेनिज्म को इन इंडिया। तो इसमें आपको करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है। तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर। इसमें जो फर्स्ट स्टेटमेंट में बात की गई है कि जो carbon capture utilisation and storage है ये इनकम्पास करता है टेक्नोलॉजी को जो कि रिमूव करती है सी ओ टू को इन द एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर से, साथ ही साथ ये फॉलो करती है आपकी रिसाइकल करता है सी ओ टू को। तो ये इसके अंतर्गत करेक्ट स्टेटमेंट है। सेकंड स्टेटमेंट में जो बात की गई है कि मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है सी सी यू एस फ्रेमवर्क को और इसके मैकेनिज्म को इन इंडिया, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट है क्योंकि ये जो फ्रेमवर्क है वह इसको ऑर्गेनाइ-, फ्रेमवर्क को लॉन्च किया है नीति आयोग के द्वारा, ना कि आपकी ministry of environment and forest climate change के द्वारा। इसलिए इसका जो आंसर हो जाएगा ए वन ओनली। चलिए देख लेते हैं ये अभी चर्चा में क्यों है, क्योंकि नीति आयोग ने अभी लॉन्च किया है carbon capture utilisation and storage policy framework को और साथ ही साथ इसका जो डिप्लॉयमेंट किया जाना है, उसको स्थापित किया जाना है, किस तरीके का मैकेनिज्म रहेगा इंडिया के अंतर्गत, उसके लिए उन्होंने फ्रेमवर्क डिफाइन किया है। अगर हम बात करें इस फ्रेमवर्क का उद्देश्य है कि ये डेवलप करे, साथ ही साथ इम्प्लीमेंट करे जो प्रैक्टिकेबल जो फ्रेमवर्क है जो कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट किसके ऊपर, जो अपनी कार्बन कैप्चर यूटिलाइजेशन जो सर्विसेज हैं उसके ऊपर इंडिया के अंतर्गत बढ़ाया जाए। इसके अलावा ये एक्सप्लोर करेगा जो इसकी इंपॉर्टेंस है सी सी यू एस की। इसके अलावा ये इमिशन जो रिडक्शन स्ट्रेटजी है जो कि अचीव करेगी डीप डीकार्बनाइजेशन और हार्ड टू जो, जो सेक्टर्स हैं जिसके अंतर्गत कार्बन का उत्सर्जन ज़्यादा होता है, जैसे कि स्टील, सीमेंट और जो ये उत्सर्-, ये है जो सेक्टर्स हैं इनको जो डीकार्बनाइजेशन कराने के लिए ये प्रयत्न करेगी ये टेक्निक। अगर हम सी सी यू एस की बात करें तो ये इनकम्पास करती है टेक्नोलॉजी जो कि रिमूव करती है सी ओ टू को फ्रॉम द एटमॉस्फेयर। इसके अलावा ये जो रिसाइकल भी करती है सी ओ टू को, जिसको हम आगे फर्दर इसको यूज कर सकते हैं और उसको आगे सेफ एंड परमानेंट स्टोर भी किया जा सकता है अर्थ के अंतर्गत या आपके सी के अंतर्गत। अगर हम बात करें हमें ज़रूरत क्यों है सी सी यू एस की, तो इंडिया जो थर्ड लार्जेस्ट इमीटर है सी ओ टू का इन द वर्ल्ड। इसके अलावा यह कंट्री को हाफ कर सकेगा जो सी ओ टू इमिशंस है बाय टू थाउजेंड फिफ्टी तक, जो कि भारत ने अपनी पंचामृत के अंतर्गत 2070 तक जो नेट जीरो का जो लक्ष्य रखा है उसको अचीव करने में यह सहायता करेगा। साथ ही साथ जो कन्वर्ट करेगा जो सी ओ टू है उसको ग्रीन यूरिया में भी कन्वर्ट किया जा सकेगा, बिल्डिंग मटेरियल में कन्वर्ट किया जा सकेगा, जो कि कंट्रीब्यूट करेंगे आपकी एक तरीके से सर्कुलर इकोनॉमी को। इसके अलावा ये इंश्योर करेगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट को, ग्रोथ इन इंडिया, जो कि पर्टिकुलरली जो प्रोडक्शन करेगा क्लीन प्रोडक्ट एंड एनर्जी को।
इसके अलावा इसके अंतर्गत कुछ पॉलिसी रिकमेंडेशंस भी दी गई हैं, जिसमें CCUS जो पॉलिसी है जिसके अंतर्गत कार्बन क्रेडिट है और जो इंसेंटिवाइज जो बेस्ड है उसको प्रमोट करेगा CCUS sector को थ्रू द टैक्स और जो कैश क्रेडिट्स जो हम कार्बन टैक्स के रूप में लेते हैं उसको इसके अंतर्गत यूज किया जाएगा। इसके अलावा एक सेटअप किया जा रहा है नेशनल डीकार्बोनाइजेशन फंड, जो कि ट्रांजिशन करेगा इंडियन इंडस्ट्रीज का, जो कि लो कार्बन इकोनॉमी के रूप में इंडस्ट्री को ट्रांजिशन करने में सहायता करेगा और ये प्रोटेक्ट करेगा जो कम्युनिटी अफेक्टेड हो रही है क्लाइमेट चेंज से बाय इंश्योरिंग द डिस्ट्रीब्यूशन, जो कि इकोनॉमिक वैल्यू है जो क्रिएट की जाएगी CCUS के द्वारा, तो वह उनको ट्रांसफर करने की कोशिश करेगा, उन कम्युनिटी को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करेगा जो कि इम्पैक्ट हो रहा है क्लाइमेट चेंज का उन पर। इसके अलावा अगर हम बात करें इस टेक्निक की, तो इसमें जो कैप्चर किया जाता है डायरेक्ट सोर्स से, जैसे कि कैप्चर फ्रॉम द जो कि फॉसल्स, जो बायोमास है, जो फ्यूल, जो पावर स्टेशंस हैं, उनके द्वारा जो कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन हो रहा है इसको यहाँ पर कैप्चर किया जाता है। इसके बाद इसको ट्रांसपोर्ट किया जाता है कंप्रेस CO2 को, या तो उनको शिप के द्वारा या पाइपलाइंस के द्वारा इनको कैप्चर करने का प्रयास किया जाता है और एक ट्रांसपोर्ट करने का प्रयास किया जाता है, और इसका जो, जो फर्दर यूज है उसको भी इसके अंतर्गत इसमें इम्प्लाई किया जाता है। जिनके लिए इनपुट्स के लिए आपको CO2 की ज़रूरत होती है तो उनको इनपुट के रूप में इसके फीड स्टॉक के रूप में दिया जाता है, जिससे कि ये जो प्रोडक्ट और जो सर्विसेज हैं इसके अंतर्गत संचालित की जाती हैं। इसके अलावा इसको ट्रांसपोर्ट किया जाता है और इसको फिर जो कि आपके इसके अंतर्गत ज़मीन के अंतर्गत इसको स्टोर कर दिया जाता है। इसमें जो परमानेंटली इसको स्टोर किया जाता है CO2 के रूप में अंडरग्राउंड, और इसको जो जियोलॉजिकल फॉर्मेशन होता है इसको ऑन शोर भी कर सकते हैं, मतलब आपके तट से दूर या आपके ऑफ शोर भी इसके अंतर्गत इनको, इनको कैप्चर किया जा सकता है। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया CCUS से संबंधित। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया है कि जो ग्लोबल वाटर रिसोर्सेज जो 2021 जो रिपोर्ट है अभी रिसेंटली न्यूज में रही, ये किसके द्वारा रिलीज की गई है? तो इससे संबंधित आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, World Meteorological Organisation, United Nation Environment Programme, World Bank, World Food Programme. तो इसमें आपको करेक्ट आंसर फाइंड आउट करना है। तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर। इसका जो, जो रिपोर्ट है ग्लोबल वाटर रिसोर्सेज एंड 2021 जो रिपोर्ट है वह रिलीज की गई है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो इसके लिए देख लेते हैं अभी ये चर्चा में क्यों है। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन रिलीज किया है इसकी first state of global water resources report को। ये रिपोर्ट जो असेस कर रही है जो कि क्लाइमेट, एनवायरमेंटल और जो सोसाइटल जो चेंज हो रहे हैं वह उसका अर्थ की जो वाटर रिसोर्सेज पे क्या क्या इफेक्ट पड़ रहा है। इसके अलावा ये इंक्लूड करता है इन कंडीशंस को जिसमें आपकी स्ट्रीम फ्लो आती हैं और जो टेरेस्ट्रियल वाटर स्टोरेज आते हैं। इसके अलावा जो क्रायोस्फीयर जो पैरामीटर्स हैं उसके अंतर्गत जो वाटर स्टोरेज है उनको ये असेस करता है। अगर हम बात करें इसके की ऑब्जर्वेशंस की, तो इसके अंतर्गत ये बता रहा है कि मेल्टिंग ऑफ ग्लेशियर्स के कारण एक जब समय तक मेल्टिंग होती रहती है ग्लेशियर्स की, तो ये इसका जो इंक्रीज हो जाता है रन ऑफ वाटर, और एक पीक पॉइंट होता है, मतलब टर्निंग पॉइंट होता है, जहां से फिर इस रन ऑफ वाटर की कमी होना शुरू हो जाती है और उस जो पॉइंट को कहा जाता है पीक वाटर। इसके अलावा इसका कहना यह है कि जो 74% जो ऑल जो नेचुरल डिजास्टर्स आए हैं उसमें से बिटवीन लगभग आपके 2001 से 2018 तक लगभग 74% आपके इससे संबंधित हैं। इसके अलावा 3.6 बिलियन जो पीपल हैं वह उनको अपर्याप्त एक्सेस है, इनएडिक्वेट एक्सेस है वाटर की। इसके अलावा इनको जो मंथ पर ईयर भी इनको इनको वाटर मीन्स इनको पर ईयर में भी एक मंथ का भी वाटर नहीं मिल पाता। और इसका जो भरने का अभी जो 3.6 बिलियन है वो 2050 तक 5 बिलियन होने तक का इसमें एक्सपेक्टेड है। इसके अलावा लगातार कंटिन्यूस जो हमारे ग्लेशियर्स जो पिघल रहे हैं, इसके अलावा जो स्नो है, जो क्लियर जो ट्रेंड देखने को मिल रहा है, जो कि एक्सेलरेशन कर रहा है मास लॉसेस जो मल्टी डिकेडल जो टाइम स्केल्स हैं उसके अंतर्गत। अगर हम बात करें इससे संबंधित रिकमेंडेशंस की, तो इन्वेस्ट किया जाना चाहिए जो कैपेसिटी गैप है, जो कलेक्टिंग डेटा है एट द नेशनल लेवल, उसके लिए इन्वेस्ट किया जाना चाहिए कि इससे संबंधित जो डेटा को कलेक्ट किया जाए। इसके अलावा शेयरिंग ऑफ जो हाइड्रोलॉजिकल जो डेटा है उसको इंटरनेशनल लेवल पर भी शेयर किया जाना चाहिए और इंटरनेशनल लेवल से भी उसको लिया जाना चाहिए। इसके अलावा डेवलपमेंट किया जाना चाहिए एंड टू एंड जो ड्रॉट और जो फ्लड जो अर्ली वार्निंग सिस्टम है उनका निर्धारण किया जाना चाहिए, उनका विकास किया जाना चाहिए। इसके अलावा जो वर्किंग जो आपकी ग्लोबल जो कम्युनिटी है उसके साथ मिलकर, जो ग्लोबल हाइड्रोलॉजिकल जो कम्युनिटी है उसके साथ मिलकर इसको रोकने का प्रयास किया जाना चाहिए वाटर रिसोर्सेज से संबंधित। इसके अलावा अगर हम बात करें इन टर्म्स की, तो स्ट्रीम फ्लो क्या होता है? स्ट्रीम फ्लो ये होता है कि जो वॉल्यूम ऑफ वाटर है किसी चैनल से पास हो रहा है और ये एट अ गिवन टाइम कितना वाटर इस कितना वाटर का वॉल्यूम इससे पास हो रहा है वह आपका कहलाता है स्ट्रीम फ्लो, जिसको असेस करता है डब्ल्यू एम ओ, जो अभी हमने रिपोर्ट की बात की। इसके अलावा एक टेरेस्ट्रियल वाटर स्टोरेज होता है, टी डब्ल्यू एस होता है। इसके अंतर्गत जो टेरेस्ट्रियल पर, जो कि आपकी स्थल भूमि पर जितने भी आपके जो सम होता है कॉन्टिनेंटल वाटर का, वह इसके अंतर्गत आते जाते हैं, जिसमें आपकी स्नोस आ जाती है, आपकी आइस आती है, रिवर्स, लेक्स और जो आपके वेटलैंड्स जो सॉइल के अंतर्गत जो है वह सारे इसके अंतर्गत शामिल हो जाते हैं। इसके अलावा जो क्रायोस्फीयर होता है, क्रायो का मतलब यह होता है कि फ्रोजन वाटर, जो भी आपका जो प्रेसिपिटेशन हो रहा है, स्नो प्रेसिपिटेशन, वह इसके अंतर्गत शामिल होता है। स्नो, आइस, जो आपके आइसबर्ग्स होते हैं, जो ग्लेशियर्स होते हैं, इस फ्रोजन वाटर में इनको शामिल कर लिया जाता है। तो इन तीनों को ही असेस करता है जो आपकी आपका वाटर जो रिसोर्सेस हैं, इन तीनों को असेस करने का काम करता है डब्ल्यू एम ओ, उसी से रिलेटेड उस असेसमेंट से संबंधित रिपोर्ट ही डब्ल्यू एम ओ के द्वारा रिलीज की गई है। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया एक रिपोर्ट से संबंधित। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ज़ॉम्बी वायरस से संबंधित है, जिसके रिगार्डिंग आपको तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट में कहा गया है कि जो ज़ॉम्बी वायरस है ये वायरस इमर्ज हो रहा है क्योंकि जो परमाफ्रॉस्ट है ग्लोबल टेम्परेचर राइज होने के कारण जो परमाफ्रॉस्ट है वह पिघल रही है, थॉइंग यानी पिघलना। इसके अलावा जो सेकंड स्टेटमेंट में कहा गया है कि जो ओल्डेस्ट जो वायरस है 48,500 ईयर ओल्ड है, जिसको आपको कहा जाता है पेंडोरा वायरस येडोमा। थर्ड स्टेटमेंट में आपसे कहा गया है कि जो पेंडोरा वायरस है ये डिस्कवर किया गया है below the bottom of a lake, जो कि आपकी यूकेसी जो एलएस है जो कि याकुटिया रसिया में स्थित है। तो इसके रिगार्डिंग आपको करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है, तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर। इसमें जो फर्स्ट स्टेटमेंट में बात की गई है कि जो ज़ॉम्बी वायरस है ये वायरस इमर्ज हो रहा है क्योंकि लगातार टेम्परेचर राइज हो रहा है और जो परमाफ्रॉस्ट है, जो, जो आपकी फ्रोजन जो मिट्टी है वह लगातार आपकी पिघल रही है। तो इसके अंतर्गत ये करेक्ट स्टेटमेंट है। सेकंड स्टेटमेंट में जो बात की गई है कि ये सबसे जो ओल्डेस्ट वायरस था वह 48,500 ईयर ओल्ड है, जिसको हम जानते हैं पेंडोरा वायरस के रूप में। इसके अलावा थर्ड स्टेटमेंट में जो कहा गया है कि जो पेंडोरा वायरस है ये डिस्कवर किया गया था जो एक लेक है यूकेची लेक, एलास लेक, जो कि याकुटिया आपके रसिया में स्थित है। तो इसके अंतर्गत इसको डिस्कवर किया गया था, तो ये भी इसके अंतर्गत करेक्ट है। और जो पेंडोरा वायरस येडोमा की हमने बात की इसके अंतर्गत वह भी करेक्ट है, इसलिए इसका जो आंसर हो जाएगा A one two and three. चलिए जान लेते हैं अभी चर्चा में क्यों रहा, क्योंकि जो यूरोपियन रिसर्चर हैं उन्होंने कंसर्न्स रेज किया है जो कि जो पेंडेमिक है, जो अभी हमारा एक तरीके से कोविड पेंडिंग पेंडेमिक से हम छूटे हैं, तो एक तरीके से अनादर जो पेंडेमिक आ सकता है क्योंकि रिसर्जेंस हो रहा है 48,000 जो 500 ईयर ओल्ड जो ज़ॉम्बी वायरस है वह जो फ्रोजन लेक थी रशिया में उससे हमें देखने को मिल रहा है। जो रिसर्चर हैं उन्होंने बॉन्ड किया है कि जो क्लाइमेट चेंज के कारण जो लगातार आपकी जो परमानेंटली फ्रोजन, जिसको आपको परमाफ्रॉस्ट कहा जाता है, वह लगातार पिघल रही है, जो कि आर्कटिक के अंतर्गत एक तरीके से न्यू पब्लिक हेल्थ थ्रेट ला सकती है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसमें जो ज़ॉम्बी वायरस के रूप में तो 13 न्यू पैथोजेंस जो कि कैरेक्टराइज किए गए हैं, जिसको टर्म किया जाता है आपके ज़ॉम्बी वायरस के रूप में, जो कि रिमेंड है इन्फेक्शियस। कई जो मिलियन ईयर्स से ये एक तरीके से फ्रोजन थे, एक ट्रैप थे फ्रोजन ग्राउंड के अंतर्गत, लेकिन फिर भी ये इन्फेक्शियस हैं जो 13 न्यू पैथोजेंस इसके अंतर्गत कैरेक्टराइज किए गए हैं। और जो वायरस है ये इमर्ज हो रहा है क्योंकि लगातार जो फर्माफ्रॉस्ट है ग्लोबल टेम्परेचर के राइज होने के कारण ये जो फर्माफ्रॉस्ट है ये पिघल रही है, जिसके कारण से ये वायरस इमर्ज हो रहा है। इसके अलावा जो न्यू स्ट्रेन है जो कि आपका लगभग 13 वायरस में से एक है, जो कि आपका एक अलग ही जीनोम इसके अंतर्गत रखता है।
अगर हम बात करें जो ओल्डेस्ट हमारा जो पेंडोरा वायरस यूडोमा के बारे में, तो ये एक माइथोलॉजिकल कैरेक्टर पेंडोरा के नाम पर रखा गया है, जो कि 48,500 ओल्ड था, जिसका जो रिकॉर्ड किया गया था एज ऑफ जो फ्रोजन वायरस है, जो कि स्टेट के अंतर्गत जो कि पोटेंशियल रखता है इन्फेक्ट करने की अदर ऑर्गेनिज्म को। इसके अलावा प्रीवियसली भी इसी तरीके का एक वायरस इसके अंदर फाइंड आउट किया गया था, जिसकी जो एज बताई गई थी वह 30,000 ईयर ओल्ड वायरस डिस्कवर किया गया था 2013 में इन अ साइबेरिया। इसके अलावा इसके कारण क्या हो सकते हैं, क्योंकि जो वन क्वार्टर ऑफ अगर हम बात करें तो ये नॉर्थन जो हेमिस्फीयर है ये लगभग आपका परमानेंटली फ्रोजन ग्राउंड है, जिसको हम क्या, क्या कहते हैं, परमाफ्रॉस्ट कहते हैं। इसके अलावा जो लगातार क्लाइमेट चेंज हो रहा है और जो लगातार क्लाइमेट हमारा वार्म हो रहा है, इरिवर्सिबली उसका जो पिघलना हो रहा है परमाफ्रॉस्ट का, तो ये रिलीज कर रहे हैं ऑर्गेनिक मैटर जो कि फ्रोजन के अंतर्गत मिलियंस ऑफ ईयर्स से लगभग उसमें संरक्षित थे, और जो कि डिकम्पोज कर रहा है कार्बन डाइऑक्साइड जो कि इसके अंतर्गत संरक्षित थे उनको वातावरण में रिलीज कर रहा है, जिससे कि ग्रीन हाउस इफेक्ट लगातार बढ़ेगा। इसके अलावा इस जो ऑर्गेनिक मैटर के अंतर्गत CO2 और जो मीथेन के साथ साथ आपके इसके अंतर्गत ऑर्गेनिक मैटर में एक सेलुलर माइक्रोब्स, जिसको आप प्रोकैरियोट्स या यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स भी बोल सकते हैं, ये एक तरीके से साथ ही साथ वायरसेस भी इसके अंतर्गत रिमेन है, जो कि डोरमेंट कंडीशंस में एक सुसुप्त अवस्था में कई समय से पड़े हुए थे, जो कि इसके पिघलने के कारण उनको ये वातावरण में रिलीज हो सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें इसके पोटेंशियल इम्पैक्ट की, तो जो ऑल ऑफ द जो ज़ॉम्बी वायरस हैं ये इनका पोटेंशियल है कि ये इन्फेक्शियस कर सकते हैं, जो कि हेल्थ डेंजर्स ला सकते हैं, जो कि अगर ये लाइव कल्चर्स इनका होता है, क्योंकि ये सेल्फ जनरेट नहीं हो सकते, इनको जनरेट होने के लिए होस्ट सेल की आवश्यकता होती है, और अगर ये वातावरण में रिलीज होते हैं तो एक तरीके से ये पेंडेमिक भविष्य में ला सकते हैं। और ये जो पेंडेमिक होगा लगभग आपका कोविड नाइन्टीन की तरह ही देखने को मिलेगा, जो कि फ्यूचर में जब अगर मेल्टिंग परमाफ्रॉस्ट इसी तरीके से रिलीज होती रही, जो लॉन्ग डॉर्मेंट जो वायरस हैं वे वातावरण में रिलीज होंगे, जैसे कि आपका माइक्रोबियल कैप्टन अमेरिका हमने देखा था। तो ये फ्यूचर में कई तरीके के थ्रेट उत्पन्न कर सकता है। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया ज़ॉम्बी वायरस से संबंधित। इसी तरीके के सेशन हम आपके बीच में लाते रहेंगे। Please stay tuned and subscribe the Unlock GS Academy. Thank you.